नमस्कार, वेलकम, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज के अंक में हम बात करेंगे हथेली की कुछ विशिष्ट रेखाओं के विषय में। हमारी हथेली में कई प्रकार की रेखाएँ होती है। इतना तो जाने कि सामुद्रिक शास्त्र कहता है कि हमारी हथेली में एक छोटे से भी चिन्ह का एक विशिष्ट अर्थ होता है और कोई भी रेखा व्यर्थ नहीं होता। एक चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए। आज हम बात करेंगे हम अपने गुरु पर्वत के संबंध में। गुरु पर्वत पर कुछ शुभ और अशुभ चिन्ह पाए जाते हैं। ये चिन्ह जो होते हैं, ये कभी ये देख लीजिए, इस प्रकार से अक्सर हम देखते हैं कि हमारी हथेली पे कुछ इस प्रकार से स्क्वायर का चिन्ह बनता है, वर्ग का चिन्ह। ये चिन्ह कभी ऐसा बनता है तो कभी ये चिन्ह इस प्रकार से भी बनता हुआ दिखता है, तो कभी ये चिन्ह बिल्कुल ऊपरी भाग पे, इस भाग पे भी इस प्रकार से बनता हुआ दिखता है। कभी ये स्वतंत्र बनता है तो कभी अन्य रेखाओं के संयोग से बनता हुआ दिखता है, जैसे हृदय रेखा के संयोग से हो सकता है या अन्य रेखाओं के भी संयोग से बनता हुआ हो सकता है। आइए एक चीज़ इसमें हम देख लें कि जब भी हम किसी चिन्ह का एनालिसिस करते हैं तो वो चिन्ह बनता कहाँ है, वो स्थान। जैसे कि ये स्थान है गुरु पर्वत का, तो ये स्थान सबसे पहले देखिए, गुरु पर्वत का जो स्थान होता है, हमारी ये हृदय रेखा, ये मस्तिष्क रेखा और हमारी ये इतना इतना भाग जो होता है हमारे हथेली में गुरु पर्वत का होता है। अन्य पर्वतों की बात करें तो शनि पर्वत का स्थान हृदय रेखा तक ही यहाँ तक सीमित रहता है, ये सूर्य का हृदय रेखा के ऊपर तक सीमित रहता है, लेकिन गुरु का जो स्थान होता है वो नीचे मस्तिष्क रेखा तक आता है। तो गुरु का स्थान थोड़ा सा यहाँ हथेली में उंगलियों के नीचे बड़ा होता है। अब आइए कि यहाँ पर कुछ चिन्हें बनती है। ये चिन्ह हम देखते हैं कि अक्सर यहाँ से कोई एक रेखा इस प्रकार से जाती है जिसे महत्वाकांक्षा की रेखा कहते हैं, और कभी-कभी इस प्रकार से इस प्रकार से ये स्क्वायर का एक रूप धारण करती है। तो ये स्क्वायर क्या कहता है? और दूसरा कभी-कभी हम देखते हैं कि इस भाग में स्क्वायर बनता है, तो ये स्क्वायर क्या कहता है? तो एक बात तो तय है कि स्क्वायर का चिन्ह यदि बनता है तो ये एक शुभ चिन्ह है। इसके परिणाम क्या प्राप्त होंगे हम एक एक करके भी डिटेल में बात करेंगे। तो एक बात जान लें कि यदि ये स्क्वायर इस स्थान पे बिल्कुल मिडिल में और इस प्रकार से क्लियर और स्पष्ट साफ सुथरा बनता हो, कहने का अर्थ है कि इसे किसी रेखा का सहयोग नहीं हो, ऐसा नहीं कि एक रेखा का सहयोग यहाँ हृदय रेखा से है, ऐसा नहीं, बिल्कुल क्लियर हो, स्पष्ट हो और स्वतंत्र हो। स्वतंत्र कहने का अर्थ होता है ये किसी भी रेखा से इसकी कोई रेखा आके इसमें ज्वाइंट ना होती हो, तो ये स्वतंत्र कहा जाता है। तो इसके पूर्ण शुभ फल होते हैं। सामुद्रिक शास्त्र, अपने जो सामुद्रिक शास्त्र हैं, ये जो कहते हैं कि ऐसा वर्ग या ऐसा चतुर्भुज का चिन्ह, आयत का चिन्ह बहुत ही शुभ फल देने वाला होता है और पूर्ण फल देता है। अब इसके फल अन्य चीज़ों पर निर्भर करते हैं, तो किन चीज़ों पे। मान लिया जाए यहाँ पर एक वर्ग का चिन्ह बन रहा है, लेकिन साथ में हमें देखना है कि हमारी गुरु पर्वत की स्थिति क्या है, क्योंकि चिन्ह एवं स्थान ये दोनों महत्वपूर्ण है। केवल हमारे हथेली में एक अच्छे भाग्य रेखा का होने से नहीं होता है, साथ में माउंट्स की आवश्यकता होती है। तो ठीक उसी प्रकार से ये वर्ग और साथ में ये आपकी गुरु पर्वत का स्थान शुभ है, या अशुभ है। ये दो तीन स्थिति अशुभ हो सकता है, दबा हुआ हो सकता है, कमजोर हो सकता है। तो हम बात कर रहे हैं कि यदि आपके ये गुरु पर्वत बिल्कुल पुष्ट उभार लिए हुए हो, ये जिस प्रकार से इस हथेली में देख रहे हैं थोड़ा गद्देदार हो, तो इसका अर्थ है कि गुरु पर्वत यहाँ अच्छी अवस्था में है, शुभ अवस्था में है। और साथ में इसमें यदि स्क्वायर का चिन्ह बन रहा हो बिल्कुल साफ सुथरा और स्वतंत्र रूप से, तो एक बात जानने की वर्ग का चिन्ह कहीं भी बनता है तो एक चीज करता है सबसे पहले, वो है सेफ्टी, मतलब वो क्या करता है, सुरक्षा का कार्य करता है। सुरक्षा का कार्य, तो किस प्रकार का सुरक्षा, क्योंकि ये गुरु पर्वत पर बन रहा है तो ये आपको सुरक्षा किस प्रकार का प्रदान करेगा। तो गुरु का कार्य क्या होता है? गुरु का कार्य होता है मार्गदर्शन करना। गुरु पर्वत अर्थात ये ज्ञान का स्थान है। गुरु अध्यात्म का प्रतीक होता है, गुरु ज्ञान का प्रतीक होता है, गुरु समाज को मार्गदर्शन या राह दिखलाने वाला होता है। और क्या होता है, गुरु हमारी इच्छा और महत्वाकांक्षा को दिखलाता है। असीम इच्छा, बड़ी महत्वाकांक्षा, राजनीतिक सफलता, इन सभी चीज़ों को जोड़कर हम अपने गुरु पर्वत को देखते हैं। तो अब है कि यदि ऐसे जातक के पास में गुरु पर्वत शुभ हो, इस पे ये वर्ग हो, अन्य स्थितियां भी अच्छी हो, ऐसे जातक हो सकता है कि काफ़ी धनवान बन जाए, अपने ज्ञान के रूप में धन का, ज्ञान के रूप को धन के रूप में अर्जन कर ले, अपने सम्मान इनको बहुत अधिक प्राप्त हो जाए, ज्ञान बहुत अधिक प्राप्त हो जाए, धन बहुत अधिक प्राप्त हो जाए, राजनीतिक सफलता प्राप्त हो जाए, आध्यात्मिक ज्ञान हो जाए, लेकिन ऐसे जातक को अभिमान बिल्कुल नहीं होगा। यदि यहाँ वर्ग का चिन्ह है तो ऐसे जातक करोड़पति होने के बाद भी, ज्ञानवान होने के बाद भी, सब कुछ प्राप्त होने के बाद भी इन्हें अहंकार बिल्कुल नहीं होता। क्योंकि गुरु ये स्वाभिमान का क्षेत्र है, तो यहाँ स्वाभिमान को की रक्षा ये हमेशा करता है, अर्थात आपके पद प्रतिष्ठा, आपके मान सम्मान, इसकी रक्षा ये हमेशा करेगा ये वर्ग। अब आइए वर्ग के दूसरे फल के विषय में बात करते हैं। यहाँ ये क्या होती है, आपकी एक एक यहाँ पर जो होती है गुरु आपकी स्वाभिमान और इच्छा पूर्ति, ये दो चीज़ों से जोड़ के देखा जाता है। तो गुरु पर वर्ग बनना आपकी सार्थक इच्छा पूर्ति का भी द्योतक है। मतलब ऐसे जातक के अंदर मन में जो इच्छा होती है कुछ बड़ा करने की, उच्च सफलता प्राप्त करने की, अच्छा धन प्राप्त करने की, अच्छे पद प्राप्त करने की, चाहे जिस भी क्षेत्र में वर्क करें, चाहे आध्यात्मिक क्षेत्र क्यों न हो, तो वहाँ पर जो इनकी इच्छा है वो इच्छा पूर्ति करता है ये वर्ग। ये एक अच्छी सफलता को दिखलाता है, आपकी सही महत्वाकांक्षा और इच्छा की पूर्ति करने वाला होता है। स्वतंत्र रूप से, निर्दोष रूप से बनने वाला स्क्वायर जातक को उच्च सफलता दिलाता है, अच्छे रास्ते पे ले जाता है, राजनीतिक सफलता दिलाता है, आध्यात्मिक सफलता, ज्ञान की सफलता, सब चीज़ों में ये आपको मदद करता है, ये आपकी इच्छाओं को पूर्ण करता है।
अब एक वर्ग का निशान हो सकता है कि इन स्थानों पर नहीं बनकर कभी-कभी हम देखते हैं कि इस प्रकार से बनता है। ये देख लीजिए, एक रेखा इधर से चली, जैसा कि इसमें हम देख पा रहे हैं कि एक रेखा यहाँ से आ रही थी, दूसरी इस प्रकार से, इस प्रकार से, यहाँ स्क्वायर का चिन्ह बन गया। ये भी वर्ग का चिन्ह है। ये कहाँ बनी? ये महत्वाकांक्षा की रेखा है, इच्छा की रेखा है। इस रेखा पे वर्ग बन रहा है। अब इस वर्ग के जो फल आपको प्राप्त होंगे वो शुभ ही होंगे, लेकिन स्वतंत्र रूप से बनने वाले वर्ग के से जो चिन्ह के जो फल होते हैं, इससे आपको कम प्राप्ति होंगे। इस चीज़ों को ध्यान देना है। अब हम कभी-कभी जैसा कि इसमें देख रहे हैं कि ये देख लीजिए, एक चिन्ह इधर गई है, एक चिन्ह इधर गई है, एक यहाँ गई है। अब यहाँ वर्ग का चिन्ह बन रहा है। ये भी वर्ग शुभ है, चूंकि ये आपके बन रहा कहाँ रहा है, लाइफ लाइन मस्तिष्क रेखा के सहयोग से बन रहा है, तो ये चिन्ह भी आपके लिए शुभ है और अच्छा है। ये भी आपके इच्छा और महत्वाकांक्षा को पूरी करने में पूरी तरह सहायक होगा, आपके स्वाभिमान की रक्षा करेगा, आपके अंदर में कभी भी अहं की भावना आने नहीं देगा। लेकिन इस पे देखना है कि वर्ग की जैसे देखिए यहाँ वर्ग बन रहा है, अब ये रेखा इस प्रकार से जा रही है, ये इस प्रकार से जा रही है, यहाँ वर्ग बन रहा है, तो ये कई रेखाओं से यदि संयोग से बनता है तो रेखाओं के फल तो प्राप्त होंगे, लेकिन ये वर्ग के आपको पूर्णतः फल प्राप्त यहाँ देखने को नहीं मिलेंगे। अब है कि, कि ये, ये है महत्वाकांक्षा की रेखा, और दूसरी रेखा आपको यहाँ से ये चल तो रही है, ये वर्ग बना रही है, लेकिन ये रेखा क्या कर रही है, आपकी महत्वाकांक्षा रेखा को काट रही है। जब आपकी महत्वाकांक्षा रेखा को कोई काट रही है तो आपको इच्छा पूर्ति करने में, अपनी महत्वाकांक्षा की प्राप्ति में अब आपको यहाँ कहीं ना कहीं बाधा का सामना करना पड़ सकता है। तो रेखाएं थोड़ी थोड़ी सी बदलती है, बहुत कुछ बदल जाता है। अब ये हमारी आती है ये हृदय रेखा। कभी-कभी हमने देखा है कि हृदय रेखा के एक पार्ट इस प्रकार से जा रहे हैं और ये रेखा इस प्रकार से काट रही है, यहाँ पर इस प्रकार से लग रहा है कि ये स्क्वायर बन रहा है। तो वर्ग तो बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है, लेकिन यहाँ देखिए क्या हो रहा है कि हृदय रेखा का एक पार्ट जब ये नीचे आपकी ओर यहाँ झुक रही है मस्तिष्क पे, तो ये आपके प्रेम संबंध को, अब प्रेम संबंध की रेखा को कौन काट रहा है, तो महत्वाकांक्षा की रेखा प्रेम संबंध को काट रही है, और महत्वाकांक्षा की रेखा को ये प्रेम संबंध की रेखा काट रही है, अर्थात हृदय आपका काट रहा है। तो दोनों एक दूसरे को काट रहा है, यहाँ पर एक नुकसान की स्थिति भी बनती है। स्क्वायर का यहाँ प्रभाव जो है कम हो जाता है। यहाँ आपके जो है महत्वाकांक्षा या इच्छा पूर्ति के जो साधन होते हैं या आप जितना प्रयास कर रहे हैं अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए, अब उसमें कहीं ना कहीं ये सारी रेखाएं आपको बाधा उत्पन्न करेगी। अर्थात जीवन में जो आपको प्राप्त होना था, जितना पद प्रतिष्ठा के आप योग्य थे, जितनी परिश्रम कर रहे थे धन के लिए, प्रतिष्ठा के लिए, पद के लिए, उसमें अब ये बाधा उत्पन्न करेगा।
क्योंकि आपकी महत्वाकांक्षा की रेखा को ये काट रहा है। तो इन सब चीज़ों को हमें ध्यान देना चाहिए। लोग इन पर ध्यान नहीं देते हैं। लोग कहते हैं गुरुजी हमारे हथेली में स्क्वायर का चिन्ह है, हमें राजनीतिक सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही है, क्या मैं राजनीतिक रूप से सफल हो पाऊंगा? बहुत तरह के प्रश्न करते हैं। तो सभी प्रश्नों का आपका उत्तर है कि आप हथेली को देखें, उसे गंभीरता से देखने का प्रयास करें कि आपकी यहाँ पे जो स्वतंत्र रूप से चिन्ह बन रहे हैं, क्या उसमें कोई निगेटिव चिन्ह तो नहीं है, कोई इसे काट तो नहीं रहा है। कई प्रकार के चिन्ह बनते हैं। तो आज के हमने अंक में हमने गुरु पर वर्ग के विषय में चर्चाएं की है। अगले अंक में पुनः मिलेंगे। धन्यवाद।